बलवान बने चूहे ने अन्य सभी को बताया कि एक योजना है, उसे ध्यान से सुनो। तो चित्रसेन और सारे चूहे उसकी तरफ देखने लगे और बोले कि बताओ क्या योजना है। बलवान ने कहा कि सभी चूहों का दल मेरे साथ चलो। सभी कूदते फांदते जो उसके साथ पीछे पीछे चल दिए। बलवान बना हुआ चूहा उनको शास्त्रागार में ले गया। वहाँ विभिन्न प्रकार के अस्त्र शस्त्र रखे हुए थे। यह सब एक ही जगह पर इकट्ठा थे। बलवान ने कहा, अगर किसी प्रकार से हम इनको नष्ट कर दें तो हमें इसका बहुत लाभ मिलेगा। इसके बाद उन दानवों के पास केवल मायावी शक्तियां रह जाएंगी और आधा जोर उनका खत्म हो जाएगा। यह बात सुनते ही चित्रसेन ने कहा, तुम सही कह रहे हो, इन्हें हम नष्ट कैसे करेंगे? एक बात याद आई, चित्रसेन सोचते हुए बोला, जिस कमरे में भोजन बनाने की सामग्री रखी है वहां से हम घी तेल के घड़े ले आते हैं, उनसे हम इनको नहला देंगे, फिर आग लगाएंगे। इस तरह से एक साथ ही आग लगेगी। जब तक ये यहाँ आग बुझाएंगे तब तक रजत राजकुमारी मुक्ता और राजकुमार को उनके नगर में पहुंचा देंगे। यह योजना बहुत अच्छी थी। राजा चित्रसेन यह कहकर अपने रूप में आया। उसने चारों को मंत्र याद करवा दिया। अब सभी लोग अपना रूप बदल सकते थे। चित्रसेन ने अपना रूप बिल्कुल रसोइये की तरह बना लिया। उन चारों को नौकरों के रूप में बना दिया। चारों लोग मिलकर तेल के घड़े निकाल निकाल कर शास्त्रागार की ओर लाने लगे। यह भंडार अलग और दूर बने हुए थे, इसलिए इस तरफ सबका आना जाना कम था। लेकिन शास्त्रागार और रसोई के सामान का भंडार घर एक दूसरे से बहुत दूर थे। अब तक काम लगभग पूरा हो चुका था। दो लोगों ने शास्त्रों को घी तेल से नहलाकर बिल्कुल तर कर दिया था। आखिरी खेप आने को रह गई थी, तभी एक गड़बड़ हो गई। ये लोग लेकर जैसे ही रसोई घर के भंडार घर से घड़े लेकर निकले, उसी समय असली रसोईया भी आ पहुंचा। उसने उन लोगों को भंडार घर से घी तेल के घड़े ले जाते हुए देखा तो पूछा, ये कहाँ ले जा रहे हो भैया और तुम कौन हो? वे तीनों बोले, रसोई बनाने के लिए जरूरत है। तो उसने कहा कि मुख्य रसोईया तो मैं ही हूँ, मैं खुद यहाँ आया हूँ, मैंने तो मंगवाया नहीं। उसमें शंका की दृष्टि से उन तीनों को देखा तो तुरंत ही तीनों अपने माथे पर हाथ मारते हुए बोले, पता नहीं किस मूर्ख नौकर ने हमसे आकर कह दिया कि हम यह घड़े ले जाने लगे। हम नए हैं ना, कम्बुक महाराज ने हमें कल ही रखा है, इसलिए हमें कुछ पता नहीं है। इस बात से वो रसोईया चुप तो हो गया, लेकिन वो उन्हें शक से देखने लगा। वह पूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं हुआ था। उसने उन लोगों से घड़े अंदर रखने को कहा और अपने आप सामान निकाल कर चला गया। उसके जाते तीनों तेजी से घड़े लेकर भागे। बड़ी शीघ्रता से उन्होंने यह घड़े ले जाकर उनको भी तेल जो जो था वो शस्त्रों पर छिड़क दिया।
चकमक पत्थर से आग जलाई, थोड़े से पत्ते जलाए और उनमें आग लगा दी। बाहर से कोठड़ी बंद करके वे पांचों वहां से भागे। अब हमको पहचाने जाने का डर था, इसलिए उन्होंने अब की बार दानवों का रूप ले लिया। उनकी तरह की वेशभूषा और भयंकर आकृति के बनकर वो उन्हीं के साथ मिल गए और सबसे छिपते छिपाते राजकुमारी मुक्ता के महल की ओर चल पड़े। उधर रसोइये ने अब अजीब बात जो वह देखी वह जाकर सबको बता दी। उसी समय चंडोक वहां पर आया तो उसने यह बात सुनी तो उसी समय उसने कुछ दानव सैनिकों को साथ ले लिया और रसोई के भंडार घर की ओर चल पड़ा। वहां जाकर उसने देखा कि सब कुछ सामान्य है। फिर वह घूम घूम कर हर चीज की पड़ताल करने लगा। घूमते घूमते वह शास्त्रागार की तरफ गया तो देखा कि वह प्रचंड आग लगी हुई थी, लपटें निकल रही थी और धुआं आसमान में गुब्बार बनकर छा रहा था। चंडोक बहुत जोर से चिल्लाया। उसकी आवाज सुनकर सभी दानव भाग भाग कर आने लगे। चंडोक ने कहा, यहाँ आग कैसे लगी और किसने लगाई है? बहुत जल्दी मुझे इसका पता लगाकर बताओ। लगता है हमारे यहाँ कोई दुश्मन घुस गया है और वही यह काम कर रहे हैं। फिर उसने रसोईया को बुलाया और उसने कहा, तुमने जिन लोगों को देखा था उन्हें जल्दी से ढूंढो और पहचानो, वे लोग कौन थे। रसोईया तुरंत ही दौड़ गया और जाकर उन्हें ढूंढने लगा। उसने काफी देर तक उन लोगों की खोजबीन की, लेकिन वो नहीं मिले। वह वापस आया और उसने कहा, राजकुमार, वे लोग नहीं मिले, पता नहीं वे कहाँ चले गए, बाहर तो जा नहीं सकते और क्योंकि यहाँ पर तो इतनी सुरक्षा है और परकोटा बंद है, तो फिर वो कहाँ गए? चंडोक चिल्लाया, यहाँ से बचकर जब काली चिड़िया भी नहीं जा सकती तो उनके बचने का तो प्रश्न ही नहीं उठता। इसका मतलब है कोई मायावी शक्तियां हैं जिन्होंने निश्चय ही रूप बदला होगा, इसी वजह से वो नहीं मिल रहे हैं। अब वो किसी और रूप में होंगे। उन्होंने शास्त्रागार पर ही हमला किया है, वहीं आग लगाई है। इससे यह मालूम होता है कि वे हमारी शक्ति को खत्म करना चाहते हैं और वे बहुत ही चालाक हैं। चंडोक अपने पिता कम्बुक को ढूंढने के लिए निकल गया। कम्बुक तक यह सूचना पहुंचाई गई। कम्बुक भी चंडोक को ढूंढता हुआ आ रहा था। जैसे ही उसने चंडोक को देखा, वह चिंतित स्वर में बोला, पुत्र, यहाँ कुछ उथल पुथल हो रही है, हमने सुना है कुछ शत्रु यहाँ घुस आए हैं। तो चंडोक बोला, हाँ पिताजी, वह देखो हमारे शस्त्र अस्त्र जल चुके हैं, लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि हमारे खिलाफ किसी ने सिर उठाया है और यहाँ से दूर दूर तक हमारे विरुद्ध आने की कोई हिम्मत नहीं कर सकता। इतना कोई बलशाली नहीं है। हमारा साम्राज्य यहाँ पर स्थापित हो चुका है, मैं यहाँ का राजा बन चुका हूँ और जो कोई यहाँ पर सेंध लगा रहा है तो इसका मतलब है उसे हमारे बारे में सब कुछ पता चल चुका है। पिताजी, यह स्थिति गंभीर है। रसोइये के साथ लगे हुए सभी राक्षस नौकर पास आए और कहा, जी महाराज, हमने चारों तरफ देखा लेकिन कहीं कोई भी नहीं मिला।
यहाँ से कोई परिंदा भी पार नहीं जा सकता, इतनी कड़ी चौकसी है। पर कोटे को पार करके कानी चिड़िया तक नहीं जाया जा सकती। महाराज, मैं सच कहता हूँ, सुरक्षा प्रहरी ने निवेदन करते हुए कहा। चंडोक बोला, हाँ पिताजी, यह सच कहता है। मैंने भी सुरक्षा प्रबंध को स्वयं देखा है, उसमें कोई चूक नहीं है। जब शत्रु यहाँ ढूँढने से नहीं मिले तो जल्दी से चलो और अपने महल उपवन में भी खोजबीन करके उनका पता लगाने की कोशिश करते हैं। तो चंडोक बोला, ठीक है पिताजी, चलो। यह कहकर वो दोनों चले गए। उधर राजकुमार रजत राजकुमारी मुक्ता को महल में पहुँच गया और वह उसका कक्ष पहले ही देख चुका था। उसके कक्ष के बाहर चार राक्षस पहरा दे रहे थे। उन्होंने जब रजत को वहाँ देखा तो चौंक उठे और कड़क कर पूछा, तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? रजत ने भी कड़क कर जवाब दिया, मुझसे विनम्र होकर बात करो, मैं तुमसे ऊपर हूँ। सुरक्षा प्रबंधन का मैं प्रमुख हूँ। मुझे राजकुमार चंडोक ने जल्दी नियुक्त किया है। महाराज ने राजकुमारी मुक्ता और राजकुमार चंदन को अपने दरबार में लाने को कहा है और यह भी कहा है कि वहाँ उपस्थित चारों पहरेदारों से कहना, वे राजकुमार चंडोक को ढूंढकर दरबार में ले आए, कोई खास आयोजन होने वाला है। राजकुमारी मुक्ता को लाने का काम उन्होंने मुझे ही सौंपा है, क्योंकि कुछ शत्रु घुस आए हैं। उन्होंने शास्त्रागार में आग लगा दी है। उन्हें डर है राजकुमारी मुक्ता का कोई अपहरण न कर ले, इसलिए यह खास ज़िम्मेदारी मुझे सौंपी है। इसलिए उनके आदेश का पालन करो, नहीं तो उनके कोप का भाजन बनोगे। तब वो सैनिक कहने लगे, जैसी महाराज की आज्ञा। और उन्होंने चारों ने राज, रजत को नतमस्तक होकर प्रणाम किया और वहाँ से चले गए। रजत ने द्वार खटखटाया। राजकुमारी मुक्ता ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, एक भयानक राक्षस को देखकर वह चौंकी, क्योंकि उसने पहले उसे देखा ही नहीं था। वह बोली, तुम कौन हो? तो राजकुमार रजत बोला, मैं तुम्हें मुक्त कराने आया हूँ, डरो नहीं। उसने मंत्र पढ़ा और वो अपने असली रूप में आ गया। उसे देखकर राजकुमारी मुक्ता हैरान रह गई। वह उसके रूप पर मोहित हो गई। वह अपलक उसे निहार रही थी। मुक्ता को देखकर राजकुमार रजत भी मोहित हो गया था, लेकिन अगले ही क्षण वह संभल गया। रजत ने कहा, क्या सोच रही हो मुक्ता जी? सोचने का समय नहीं है। आप अपने भाई राजकुमार चंदन को भी बुलाओ, हमें बहुत जल्दी यहाँ से निकलना है, वरना वह राक्षस आकर फिर से हमें घेर सकते हैं। तत्काल राजकुमारी संभली और दौड़ती हुई गई और थोड़ी देर में अपने भाई को लेकर हाजिर हो गई।
राजकुमार चंदन भी अपनी बहन मुक्ता की तरह रूपवान था। उन दोनों को लेकर रजत बहुत तेज़ी से बाहर आया। रजत ने आदेश दिया, जादुई चारपाई यहाँ हाजिर हो और हम सबको बसंत नगर में पहुंचाओ। थोड़ी देर में चारपाई आकर हाजिर हो गई। सब लोग बड़ी शीघ्रता से चारपाई पर बैठ गए। चारपाई उड़ चली। बहुत तेज वेग के साथ उड़ती हुई चारपाई नदी वन राज्यों को पार करती हुई बसंत नगर में आ गई और राजा भुवन सिंह के महल के आँगन में उतरी।
राजा भुवन सिंह महल के छज्जे पर उदासीन खड़े हुए थे। उन्होंने एक अद्भुत चीज को आकाश में उड़ते हुए देखा तो वो चौंक पड़े और जब उन्होंने देखा कि वह अद्भुत यान उड़ता हुआ उनके महल की तरफ आ रहा है तो वो जल्दी से नीचे उतर आए ताकि वह अच्छे ढंग से देखे ले। लेकिन जैसे ही उन्होंने देखा कि वह यान नहीं बल्कि चारपाई थी और उनके आंगन में आकर उतरी है। उस चारपाई से उनके बेटे बेटी उतरे हैं। उन्हें देखकर राजा खुशी से भर उठे और अपने दोनों बेटे बेटियों को जीवित और स्वस्थ देखकर राजा भुवन सिंह की खुशी का पारावार नहीं रहा। वे तो उनके मिलने की उम्मीद छोड़ चुके थे और रजत ने उन्होंने जो कुछ कहना चाहा, लेकिन देखा रजत तब तक चारपाई पर बैठकर वहां से जा चुका था। राजकुमारी मुक्ता और राजकुमार चंदन ने भुवन सिंह को बताया कि किस प्रकार से उन्होंने राजकुमारी को वहां से बचाया है और फिर वे उन राक्षसों से लड़ने के लिए गए हैं। राक्षसों से लड़ने के लिए? भुवन सिंह ने बड़े आश्चर्य से पूछा। अगर उनसे लोहा ले रहा है वो तो इसका मतलब है निश्चय ही वो बहुत वीर और साहसी है। राजकुमारी मुक्ता शर्मा कर कहने लगी, जी पिताजी, वो बहुत वीर हैं। तो भुवन सिंह ने राजकुमारी की ओर देखा और मुस्कुराने लगे। उन्हें अपनी पुत्री के मन की बात मालूम पड़ गई। उसके हाव भाव से लगा कि वह उसे पसंद करने लगी है। वह क्या, महाराज भुवन सिंह स्वयं भी रजत सेन को पसंद करने लगे थे और उनके गुणों पर मुग्ध थे। तो अगर राजकुमारी भी मुग्ध हो गई तो क्या आश्चर्य की बात थी। बहुत था इतना रूपवान और साहसी वीर कि हर किसी के मन को जीत ले। हालांकि भुवन सिंह को इतना मलाल जरूर था कि वह बढ़ई है, लेकिन वह अपनी शर्त हार चुके थे। उन्होंने ही कहा था कि जो मुक्ता को आज़ाद कराएगा उसी से उसका विवाह करेंगे, अब चाहे बढ़ई हो या कोई और। उनके मन में मलाल जरूर था कि काश वह किसी राज्य का राजकुमार होता, क्योंकि अभी उन्हें पता चल पाया था कि वह वास्तव में राजकुमार है। उधर चारपाई जो पर बैठकर रजत वापस फिर वही तरीका उसने अपनाया। चारपाई को बाहर छोड़ा और स्वयं पक्षी का वेश बनाकर वृक्ष पर पहुंचा। उसने देखा वहां एक विचित्र प्रकार की अफरा तफरी मची हुई थी। उसे मालूम हो गया कि उन्हीं लोगों को ढूंढा जा रहा है, लेकिन अब वे स्वयं राक्षसों के भेष में थे। उस भयंकर वेशभूषा में उनको पहचानना मुश्किल था। राजकुमार चंडोक के साथ कम्बुक के साथ अपने महल की तरफ रवाना हो गए। कम्बुक, राजा कम्बुक और चंडोक अपने महल में थे। उनके मन में शंका घर कर गई कि आग लगने के पीछे कोई बहुत बड़ा रहस्य है और तो कुछ नहीं, लेकिन मुक्ता की तरफ से उनका मन आशंकित था। चंडोक ने कहा, पिताजी चलो पहले मुक्ता के कक्ष की ओर देख लें। तो वो बोले, हाँ पुत्र, तुम सही कहते हो, कम्बुक ने कहा। वे दोनों मुक्ता के महल में पहुँचे। राजकुमारी मुक्ता के कक्ष के बाहर जाकर उन्होंने देखा, चारों पहरेदार गायब हैं और कक्ष खुला पड़ा है। यह देखकर दोनों के होश उड़ गए। मुक्ता में कम्बुक के प्राण बसते थे। वह इसलिए कि उसी के कारण उसका खजाना भरा हुआ था। खजाने में कम्बुक की जान बसती थी। इस तरह से अप्रत्यक्ष रूप से कम्बुक को लगा कि उसकी जान ही निकल गई है और अब वह प्राण विहीन हो गया है। वह बहुत घबरा गया। फिर उसका संपूर्ण गुस्सा उन पहरेदारों के ऊपर टूटा। उसने ज़ोर से तालियाँ बजाई, जिससे आसपास से दास दासियाँ दौड़ते चले आए। उसने गरज कर आदेश दिया, उन चारों पहरेदारों को यहाँ लाकर हाजिर करो। उन चारों पहरेदारों को ढूंढा गया तो वे वहाँ नहीं मिले। चंडोक ने कहा, पिताजी महल में देख लीजिए कि वह राजकुमार चंदन भी हैं कि वह भी गायब हैं। तो वह बोले, कम्बुक हाँ यह बात तो सही कहते हो। अब दोनों जो बाप बेटे राजकुमार चंदन को देखने लगे तो देखा चंदन भी का भी कक्ष खुला पड़ा है, वह भी वहाँ नहीं है। तो वह कम्बुक से जो कहने लगा, चंडोक पिताजी, वह भी गया, अब यहाँ कुछ नहीं है, चलो अपने महल में चलते वहाँ बैठकर विचार करेंगे। और जो कम्बुक बेचारा निढाल सा हो गया, दोनों पिता पुत्र जब अपने महल में पहुँचे तो उन्होंने देखा वहाँ चारों पहरेदार पहले से ही तैनात थे। उन्हें देखते ही चंडुक और कम्बुक का जो गुस्सा सातवें आसमान पर था। उन्होंने उनसे पूछा, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? तुम तो राजकुमारी मुक्ता के कक्ष की पहरेदारी कर रहे थे। कम्बुक को देखते ही प्रणाम करते हुए वो बोले, महाराज, आपने ही तो हमें बुलवाया है, तभी हम आए हैं। महाराज, आपने हमें यहाँ क्यों बुलाया है? तो रा, राजा कहने लगा, कम्बुक, हमने तुम्हें बुलाया है? हमने तुम्हें कब बुलाया? यह तुमसे किसने कहा? चारों पहरेदार कहने लगे, वहाँ हमसे सुरक्षा प्रबंधक के प्रमुख अधिकारी ने कहा, जिन्हें आपने नियुक्त किया है। तो राजा कहने लगा, क्या बकवास करते हो? मैंने किसी को नियुक्त नहीं किया और कमबख्तों, हमने तुम्हें यहाँ बुलाया था। तुम्हारी लापरवाही की वजह से राजकुमारी मुक्ता और राजकुमार वहाँ से गायब हो गए हैं। उनका कोई अपहरण करके ले गया है। उन पहरेदारों को देखकर कम्बुक का क्रोध दूने वेग से फूट पड़ा। चंडोक भी क्रोधित था। उसके क्रोध को देखकर वे पहरेदार भयभीत हो गए। चंडोक बोला, लगता है पिताजी कोई अपना खेल खेल गया और हमें हवा भी नहीं लगने दी। अब तो मुझे शक है ये शत्रु हमारे ही बीच में मिले हुए हैं, जिन्हें हम पहचान नहीं पा रहे हैं। कम्बुक की पराजय के आघात के कारण क्रोध और क्षोभ में वह बहुत दुखी था। उसने अपने जो बालों को नोच डाला, उसका रूप बहुत भयंकर हो गया। दहाड़ते हुए पहरेदारों की ओर दौड़ा और उसने अपनी चमचमाती जो कृपाण से चारों के सिर धड़ से अलग कर दिए।
उसने अपने सेनापति को बुलाया और उससे कहा, दुश्मन हमारे बीच है, बहुत जल्दी उसको ढूंढो और मौत के घाट उतार दो। आदेश का पालन किया गया। किसी को भी वहाँ से हिलने नहीं दिया गया। जो जहाँ था वहीं खड़ा रहा। अब एक एक की पहचान हो रही थी। इस अभियान को देखकर चित्रसेन और उसका दल सजग हो गया। अगर अब हमने रूप नहीं बदला तो अभी हम यहाँ पकड़े जाएँगे। पाँचों लोग इकट्ठे हो गए थे। अब तक रजत भी अपना रूप बदलकर उन लोगों में आ मिला था। राजकुमारी मुक्ता और राजकुमार चंदन को सकुशल बसंत नगर पहुँचाने की बात उन चारों को बता दी थी, जिसे सुनकर वो लोग बहुत ही प्रसन्न हो गए थे और कह रहे थे कि चलो हमें एक सफलता मिल गई है, अब हम निश्चिंत होकर आगे की लड़ाई लड़ सकते हैं, क्योंकि अब हमें मुक्ता और राजकुमार की चिंता नहीं है। उन्होंने एक दूसरे की तरफ़ देखकर आँखों आँखों में इशारा किया और कहा, एक मत से हम एक ही रूप बनाते हैं और वह रूप आसानी से किसी को दिखाई नहीं देगा। हम चीटे का रूप बनाते हैं। वे मंत्र पढ़ने लगे। उनका आकार छोटा होते होते चीटे के रूप में परिवर्तित हो गया। वे पंक्ति बनाकर दूर जाकर एक नीम के पेड़ पर चढ़ गए। वहाँ मैदान में इकट्ठे सभी मानवों और दानवों का एक एक करके परीक्षण और पहचान हो गई। इस पहचान को देखने कम्बुक भी हूँ वहाँ पर आया था और इस परीक्षण को बड़े ही ध्यान से देख रहा था। उसके चेहरे पर निराशा बढ़ती जा रही थी, लेकिन दुश्मन नहीं मिले तो कम्बुक ने कहा, ज़रूर यहाँ पर कोई मायावी शक्तियाँ हैं और हद से ज़्यादा चालाक हैं। हम ऐसे उनका पता नहीं लगा सकते, वे किसी और रूप में हैं। चलो चंडोक, रूप परिवर्तन महामंत्र का जाप करते हैं, उसके बाद हमें मालूम हो जाएगा कौन कहाँ किस भेष में है। फिर देखें हमारे पंजे से बचकर वो कैसे जा सकते हैं। यहाँ पर मेरा मंत्र काम नहीं कर रहा, वो दिखाई नहीं दे रहे हैं। इसका मतलब उन्हें विशेष मंत्र की सिद्धि प्राप्त है। हमारा महामंत्र उन पर काम करेगा। उनकी इस बातचीत को चीटे दल ने सुना। चंडोक और कम्बुक अपने महल की ओर चले गए और साधना कक्ष में बैठ गए। चित्रसेन ने अपने दल से कहा, अब हमें अपनी लड़ाई लड़नी होगी। अगर वो मंत्र सिद्ध करने लगे तो हमें कठिनाई होगी। अभी हम उन पर भारी हैं। हम रूप बदलते हैं, लेकिन वो अपनी मंत्र शक्ति से हमको पहचान नहीं पा रहे हैं। महामंत्र सिद्ध कर लेंगे तो वो हमें पहचान लेंगे, फिर हम रूप कहाँ तक बदलेंगे। हमारा उद्देश्य छिपना और रूप बदलना नहीं है, बल्कि इनको परास्त करके यहाँ से भगाना है। इसके लिए हमें लड़ना होगा और अब समय आ गया है। इनके साधना कक्ष तक जाने से इन्हें रोको, अभी इन्हें घेर लो और अब समय नष्ट करने में कोई फायदा नहीं है। चित्रसेन ने मंत्र पढ़ा, सभी ने अपना अपना मंत्र पढ़ा और जो जहाँ पर थे वहीं अपने असली रूप में आ गए। नीम के पेड़ की एक एक डाल पर बैठे हुए थे वो। रजत ने अपना सर्व कलादाता अपने गुरु को और अस्त्रों को स्मरण किया।
उसके हाथ में एक से बढ़कर एक अस्त्र आने लगे। उन, उसने उन चारों को भी वो बांट दिए। उनकी विशेषता थी कि उनके बताई ये कोई साधारण अस्त्र शस्त्र नहीं थे। अभी वे अपनी असली रूप में लड़ने के लिए मुस्तैद थे। कम्बुक और चंडोक जैसे ही उस नीम के पेड़ के नीचे से निकले, वे पाँचों लोग धड़ाधड़ कूदे और उनको घेर लिया। अचानक ही अपने सामने पाँच पाँच योद्धाओं को देखकर चंडोक और कम्बुक चौंके, फिर कड़क कर बोले, ओ तो तुम हो वो शत्रु जो हमारे यहाँ चोरी से घुस आए हो, मायावी भी हो, रूप बदलना जानते हो, परंतु अब तुम बचकर नहीं जा पाओगे। यह तो पता चलेगा अब, रजत ने मुस्कुराते हुए कहा कि कौन बचता है। कम्बुक क्रोध में उफनने लगा। उसने ज़ोर ज़ोर से तालियाँ बजाई। उसके आसपास कई अनुचर दौड़ते हुए चले आए। उसने आदेश दिया, जल्दी से अपनी सेना को सजाने के लिए आदेश दे दो और देखो ये मानव जाति के हैं, इनको मज़ा चखाने के लिए हमारे यहाँ जितने भी मनुष्य जाति के दास दासियाँ हैं उनको भी एक जगह इकट्ठा करो, इनको दिखाने के लिए कि इनके सामने ही उन्हें मौत के घाट उतारो, तभी इन्हें मालूम होगा कि कम्बुक एक भयानक मौत का नाम है। जैसी आज्ञा स्वामी कहकर अनुचर ने एक विशेष प्रकार की तुरही का बाघ यंत्र बजाया। उसकी आवाज़ सुनकर सभी दिशाओं से राक्षस निकल निकल कर आने लगे। वो विभिन्न प्रकार के आयुध लेकर आए थे। उनकी भयानक शकलें और गरजदार हुंकार से भयंकर दृश्य उपस्थित होने लगा। चित्रसेन ने ज़ोर से गरजकर अपने साथियों को आदेश दिया, देखते क्या हो, किस बात की प्रतीक्षा कर रहे हो, आक्रमण करो। रजत सेन, बलवान सिंह और पवन सेन के घातक तीर छूटने लगे। कम्बुक और चंडोक अपनी रक्षा के लिए बड़ी फुर्ती से लड़ाई लड़ने लगे। रजत सेन के पास हथियारों अस्त्र शस्त्र की कमी नहीं थी। एक के बाद एक हथियार उसके पास आते जा रहे थे। वह अपने हथियारों को देता जा रहा था। वह सिद्ध किया गया एक तीर छोड़ता है तो सैकड़ों की तादाद में होकर एक साथ कई राक्षसों को बिछा देते हैं। कम्बुक और चंडोक उनके बाणों के प्रहार से बेचैन थे। उन्होंने तो उसे एक बच्चे के रूप में लिया था, बहुत हल्का समझा था, लेकिन वह तो उनकी नाक में दम किए हुए था। ऊपर से चित्रसेन बहुत ही धुरंधर लड़ाका था। बलवान का बल और पवन सेन की फुर्ती आज दिखाई दे रही थी। कम्बुक ने सोचा, ये पाँच मनुष्य हैं, इन्हें चींटी की तरह मसलते कितनी देर लगेगी, लेकिन यह उनकी बहुत भारी भूल थी। ये पाँच मनुष्य पाँच हज़ार के बराबर थे। अभी पृथ्वी लोक पर आने के बाद कम्बुक का किसी से पाला नहीं पड़ा था। वह तो धोखे से वार करता था। वसंत नगर में उसने लोगों का अपहरण किया था, लेकिन उसके बारे में किसी को पता नहीं चला था, इसलिए उसका साम्राज्य जंगल में चल रहा था। आज मनुष्य नाम की जाति से उसका ठीक तरह से पाला पड़ा था। उसे हैरानी थी कि उसे, जिसे वह चींटी समझ रहा था, वह तो उसका दादा निकला।
कम्बुक के हर वार को रजत काट रहा था। चित्रसेन के प्रहारों से कम्बुक और चंडोक बड़ी मुश्किल से अपने को बचा रहे थे। कम्बुक को बहुत आश्चर्य हो रहा था कि आखिर यह कौन है, साधारण मानव तो लगता नहीं। लड़ाई भयंकर होती जा रही थी। अब एक से बढ़कर एक घातक प्रहार हो रहे थे। कम्बुक के राक्षस मारे जा रहे थे। गाजर मूली की तरह अपने सैनिकों को मरते देखकर कम्बुक क्रोध से पागल हो रहा था। उसने बस में कुछ नहीं था। उससे ज्यादा शक्तिशाली रजत और चित्रसेन थे। वह अपने क्रोध को काबू में नहीं रख सका। उसने अपने सेनापति को आदेश दिया, जितने भी मनुष्य पकड़कर लाए हो उनका इकट्ठा करो और सबसे पहले उनका वध कर डालो। यह प्रवृत्ति शुरू से चलती आई है कि जब अपने से शक्तिशाली से नहीं जीत सकते तो कमजोर पर टूट पड़ो। गुस्सा कमजोर पर ही उतरता है। यह सेनापति का पसंदीदा काम मिल गया उसे। उसने समस्त मनुष्य दास दासियों को एक जगह ले जाकर इकट्ठा किया। इधर कम्बोक और चंडोक इन लोगों से अपनी सेना के साथ लड़ाई लड़ रहे थे। अगर साधारण लड़ाई होती तो अब तक चित्रसेन के दल का पता नहीं चलता, ये लोग हार जाते, लेकिन इनकी दैवीय अस्त्रों शस्त्रों से लड़ाई हो रही थी, इसलिए ये उन पर भारी थे। चंडोक सेना के पीछे हो गया। उसने अपना रूप बदला। अभी घमासान लड़ाई चल रही थी, तब वह घूमते हुए पीछे से आया और उसने बलवान सिंह पर तगड़ा प्रहार किया। पवन सेन ने यह देख लिया, वह बड़ी फुर्ती से दौड़ा। उसने चंडोक को धक्का दिया और उस पर कृपाण का भरपूर वार किया। बलवान ने पलटकर देखा तो यह देखकर कि वह भेष बदलकर मारने आया था, क्रोधित हो उठा। उसने एक प्रचंड घूसा चंडोक की नाक पर रखा। चंडोक एक घूसे में ही ढेर हो गया। बलवान में वह शक्ति थी कि वह हाथी को भी बैठा सकता था। उसने चंडोक के एक घूसा और जड़ा। चंडोक की आत्मा उसके शरीर से निकलकर पंचतत्व में विलीन हो गई। कम्बुक इस समय पूरे रौद्र रूप में युद्ध कर रहा था। यूं तो उसकी सेना छोटी सी थी, जिसे बड़ी टुकड़ी भी कह सकते हैं, पर वह समाप्त हो गई थी। उसने घूमकर चंडोक को आदेश दिया, चंडोक अपना वह सिद्ध वाला कृपाण निकालो। चंडोक की कोई आवाज नहीं आई तो उसने पीछे घूमकर देखा, चंडोक का कहीं पता नहीं था। उसने अपनी निगाह दौड़ाई तो देखा कि रजत और चित्रसेन के दल के सामने वो मरा पड़ा था। यह देखकर उसके होश उड़ गए। उसने अपने समस्त आयुध शस्त्रों अस्त्रों की एक साथ बौछार कर दी, जिससे रजत के दल में त्राही त्राही मच गई। यद्यपि उन्होंने अपना बचाव किया था, लेकिन फिर भी उन पर घातक प्रहारों से चोट लगी थी और उनकी गर्मी से वो तड़पने लगे थे। उसी समय आश्चर्य हुआ, उनके चारों तरफ शीतल पत्तों की चादर के के छाया तन गई और उनसे ठंडी ठंडी हवा चलने लगी। पत्तियों का रस निचुड़ निचुड़ कर उनके ऊपर गिरने लगा और उनकी चोट ठीक हो गई। उन्होंने देखा वह चारपाई वाली वनदेवी उनके सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी। अब उनके चारों तरफ एक इस्पात की तरह की दीवार सी तन गई, जिस पर कम्बुक के किसी भी वार का असर नहीं हो रहा था।
उधर सेनापति ने जैसे ही दास दासियों के ऊपर अपनी बाण वर्षा की, वैसे ही एक साथ आठ युवकों की टोली आकर खड़ी हो गई। यह दल जादुई चारपाई के पाए और पाटियों का था। उन्होंने अपने घातक और भयंकर तीरों से थोड़ी देर में सेनापति की टुकड़ी को ज़मीन पर बिछा दिया। वे दास दासियों जो डर के मारे थर थर काँप रहे थे, अब वहाँ कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। सेनापति समेत उनके सभी सैनिक यमलोक की सैर कर रहे थे। इधर देवी ने कम्बुक की तरफ़ से अपने हाथ का इशारा किया। कड़क कर बोली, देख कम्बुक, आज तक तूने कितने ही निर्दोष जीव जंतुओं की, मनुष्यों की हत्या की है, उनके मांस को खाया है, खून को पिया है, तुझे किसी भी जीव जंतु की दया नहीं लगती। प्राणों का तो तू और प्राणों का और मृत्यु का डर क्या होता है, आज तू भी देख ले, उसका स्वाद चख। उसके हाथ में एक चक्र निकला और तेज़ी से घूमता हुआ कम्बुक के सिर को काट कर उड़ा ले गया। कम्बुक का धड़ ज़मीन पर पड़ा था। राक्षसों के राज्य में का जो जंगल में ही अंत हो गया था। कम्बुक के मरते हुए हर्ष की लहर दौड़ गई और जितने भी मनुष्य दास दासियाँ थे सब खुशी से नाचने लगे। वे जानते थे उन्हें ज़बरदस्ती यहाँ लाया गया था। उनसे पशुओं की तरह काम लिया जाता था। उन पर राक्षस बहुत अत्याचार करते थे। उनको बहुत मारते पीटते थे, खाने को नहीं देते थे। उन्हें लगता था उनका जीवन यहीं बीतेगा। बसंत नगर से बहुत से लोग यहाँ तो या तो कहीं भाग गए थे, कहीं छुप गए थे, या फिर अपनी रिश्तेदारियों में चले गए थे, क्योंकि रोज रोज के किसी न किसी के अपहरण होने से वहाँ दहशत फैल गई थी। जो कोई भी विरोध करता उसे राक्षस मार डालते थे। आज जाकर इस नरक से मुक्ति मिली थी। सभी लोग राजकुमार रजत सेन को धन्यवाद दे रहे थे। रजत सेन कम्बुक के खजाने की तरफ़ गया। वहाँ हीरे मोती आभूषण के ढेर लगे हुए थे। उसने वह सब निकालकर उनकी प्रजा जनों को बांट दिए, जो अभी तक दास दासी बनकर रह रहे थे। उनका घर भी लूट लिया गया था। वहाँ कुछ भी नहीं रह गया था और वहाँ राक्षस अपना शोषण करते रहते थे और उनके शरीर के अलावा उनके पास कुछ नहीं था। रजत सेन ने खजाने में जाकर जो भी खजाना था वह इन लोगों में बांट दिया। उसके बाद उसने जादुई चारपाई को आदेश दिया, जादुई चारपाई, इन सारे लोगों को इनके घर तक पहुंचाओ। जादुई चारपाई का आकार बढ़ता गया। बहुत सारे लोगों को बिठाकर जादुई चारपाई उड़ चली। उनके घर तक पहुंचाकर फिर वापस आ गई। उसके बाद और लोगों को उसमें बिठा कर ले गई। इस प्रकार जादुई चारपाई ने थोड़े ही समय के अंतराल में सारे नगरवासियों को वसंत नगर में पहुँचा दिया। अब वहाँ जंगल में कुछ विशेष नहीं रह गया था। महल में जो भी राक्षस और उनकी स्त्रियाँ बच्चे थे, वे सब राक्षस लोक में भाग गए थे। राक्षस लोक में स्त्रियों और बच्चों को निष्कासित नहीं किया गया था।
उस, उनके लिए अभी भी वहाँ जगह थी। कम्बुक को ही षड्यंत्र के कारण निकाला गया था। अब चित्रसेन, रजत सेन, बलवान सिंह और पवन सेन का भी वहाँ कुछ काम नहीं था। सब, सबसे अंत में जब चारपाई आई तो उन्होंने जादुई चारपाई को आदेश दिया, जादुई चारपाई हम लोगों को भी बसंत नगर पहुंचाओ। जादुई चारपाई उनको लेकर बसंत नगर में पहुँच गई। जादुई चारपाई उन लोगों को ले जाकर जो राजमहल में उतारा। राजा भुवन सिंह उन्हें देखकर बहुत प्रसन्न हुआ। उन्होंने उन लोगों का विशेष आदर किया और उन्हें अतिथि गृह में ठहराया। बसंत नगर में जब एकाएक इतने सारे लोग आए तो यह नगर भी मुस्कुरा उठा, जैसे वहाँ बसंत वापस लौट आया था। जो लोग नगर से भाग गए थे वो लोग भी वापस लौट आए, जिससे यह नगर फिर से पहले की तरह आबाद हो गया। राजा भुवन सिंह और राजा चित्रसेन आज फुर्सत में बैठे हुए बातें कर रहे थे। राजा भुवन सिंह ने अपनी कहानी राजा चित्रसेन को सुनाई और राजा चित्रसेन ने अपनी सारी आप बीती राजा भुवन सिंह को सुनाई। भुवन सिंह ने ठंडी सांस लेकर कहा, शर्त के मुताबिक राजन, अब हमें रजत से राजकुमारी मुक्ता का विवाह करना होगा। अगर वो राजकुमार होता तो कितना अच्छा होता। राजा चित्रसेन ने कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? राजकुमार होता? अरे वो तो है ही राजकुमार। तो राजा भुवन सिंह बहुत जोर से चौंके, बोले, क्या? तो राजा चित्रसेन बोले, हाँ, क्या तुम्हें नहीं पता वह राजकुमार है? वह चंद्रनगर का राजकुमार है, पवन सिंह शक्ति नगर का राजकुमार है, बलवान सिंह भोजपुर का और उनका मित्र अभय सिंह यानी दरियाई सिंह मेरा बेटा सुहास नगर का राजकुमार है। उसने मुझे बताया कि उसकी बड़ई के बेटे सुंदर से दोस्ती थी, इसकी वजह से उसके पिता राजा विक्रमसेन ने उसे राज्य से निष्कासित कर दिया था। वह चाहते थे कि वह उससे दोस्ती छोड़कर राजकाज में रुचि ले। उनका विचार था कि छोटे लोगों से मित्रता नहीं करनी चाहिए, इनसे आदमी निकम्मा और नाकारा हो जाता है और वह किसी काम का नहीं रहता। वह कोई उच्च काम नहीं कर सकता, ना ही आगे बढ़ सकता है, क्योंकि उनकी संगति में उनके तुच्छ विचार हो जाते हैं। बस यहीं से राजकुमार में और राजा में अनबन हो गई। उनकी इस बात को झूठा सिद्ध करने के लिए ही राजकुमार ने राज्य छोड़ दिया। यही नहीं, उसे रास्ते में जो मित्र मिले वे भी अपने गुणों के कारण ही निकाले गए थे। जिन्हें हम गुण कहते हैं, उन्हीं को उनके पिता ने अवगुण बताकर उन्हें धिक्कारा, जिसकी वजह से ये नाराज होकर निकल आए। और आज देखो इनके यही गुण हमारे कितने काम आए हैं। रजत ने दरियाई को मजदूर समझकर ही अपने दल में शामिल किया था, लेकिन उससे कभी नौकर वाला बर्ताव नहीं किया, मित्र वाला बर्ताव किया। उसका दिल बहुत बड़ा है, वह बहुत उदार है, वह निश्चय ही बहुत प्रजा वत्सल राजा बनेगा।
युद्ध कला में वह इतना निपुण है कि उसे सारी कलाएं आती हैं और सदाचारी इतना कि इतनी सी उम्र में उसने कई वरदान सिद्ध कर रखे हैं। उसकी परोपकारी की भावना से प्रसन्न होकर ही उसको देवीय अस्त्र शस्त्र मिले हैं और यह जादुई चारपाई भी इसी परोपकार की भावना से प्रसन्न होकर वन देवी ने उसे दी है। और रजत सेन को इस बात का पता चल गया कि आप गुणों को महत्व न देकर कुल को महत्व देते हैं तो शायद इस विवाह से वह इनकार कर देगा। राजा भुवन सिंह यह सुनकर खुश हो गए। उन्हें अपने सौभाग्य पर विश्वास नहीं हो रहा था। उनके सिर से बहुत बड़ा बोझ उतर गया, लेकिन उसके बाद उन्हें पश्चाताप भी हुआ कि रजत को बड़ा ही समझकर वह मानव के गुणों की अवहेलना कर रहे थे। चित्रसेन राजा कहने लगे, उन्हें रजत की कहानी सुनाकर उनकी आंखें खोल दी थी। मानवीय गुणों का सम्मान होना चाहिए, ना कि किसी कुल विशेष के व्यक्ति का। राजा ने पूरे नगर में घोषणा करवा दी, नगर को सजाया जाए। जिस नगरवासी के पास किसी चीज की कमी है वह दरबार में आकर बताए। पूरा बसंत नगर जगमग कर उठा। जो राज्य सूना पड़ा था अब वह ढोल नगाड़े और नाच गाने से गूंज रहा था। राजा भुवन सिंह ने रजत सेन और मुक्ता के विवाह की घोषणा करवा दी। बलवान सिंह, पवन सेन और दरियाई जाकर जंगल में बने अपने घर से रानी वसुधा, राजकुमारी मोहिनी और नंदनी को भी बसंत नगर ले आए। समस्त राज्य में खुशी छा गई। राजकुमार रजत सेन और मुक्ता का धूमधाम से विवाह हो गया। अब राजा चित्रसेन, रजत सेन, बलवान और पवन और जो उनके दल के राजा भुवन सिंह से इजाजत मांगी उनके दल ने जाने के लिए। रजत ने कहा, हमारे मित्र दरियाई को उसका राज्य वापस दिलाना है, पर उसके पड़ोसी देश राजा ने उस पर कब्जा कर लिया है। भुवन सिंह ने कहा, क्यों नहीं, हम अपनी सेना सजाते हैं और सुहास नगर पर चलकर आक्रमण करते हैं। रजत ने हंसकर कहा, इसकी कोई जरूरत नहीं पड़ेगी राजन, उसके लिए हम चारों ही काफी हैं। इस बात पर सभी ठहाका लगाकर हंस पड़े। राजा भुवन सिंह ने भारी मन से उन्हें विदा किया। रजत सेन ने उनके जीवन में खुशियों से भर दिया था। चित्रसेन ने रजत से कहा, हमारा राज्य मुक्त हो जाए फिर हमारे यहाँ थोड़े दिन रहो रजत सेन, उसके बाद ही अपने नगर को जाना, यह मेरा अनुरोध है। तो रजत ने राजा चित्रसेन का अनुरोध स्वीकार कर लिया। रजत, मुक्ता, बलवान, पवन और अपने परिवार सहित दरियाई अपने कीर्ति नगर के उसी घर में आया जहां दरियाई अपनी माँ के साथ रहता था और रजत को मिला था। वहीं पर उन सब लोगों ने अपना अड्डा जमाया। अब इन लोगों के सामने धन की कोई समस्या नहीं थी, क्योंकि राजकुमारी मुक्ता तो साथ ही थी, क्योंकि हीरे मोतियों की खान तो राजकुमारी मुक्ता ही थी। रजत सेन ने वन देवी को याद किया और चारपाई उसे वापस देने की बात कही, लेकिन वन देवी यह कहकर अदृश्य हो गई, यह चारपाई तो हमेशा अब तुम्हारे पास ही रहेगी, क्योंकि तुम अच्छी तरह से इसका सदुपयोग करना जानते हो। इसी चार जादुई चारपाई पर बैठकर सभी लोग कीर्ति नगर में गए।
अब दरियाई के छोटे से घर में खुशियों का राज्य था। कीर्ति नगर का राजा समर प्रताप के पास से लोगों की सूचना पहुँच गई, क्योंकि ऐसी अद्भुत चारपाई पर बैठकर इन लोगों के आते समय नगरवासियों ने उन्हें देखा था। वे डर गए थे। उन्होंने सोचा कि यह तो कोई देवीय आपदा है या कोई राक्षसी हमला, जिससे घबरा कर नगरवासियों ने जाकर दरवाज में, दरबार में गुहार लगाई और राजा से कहा, हे राजन, आपके राज्य में जो दरियाई रहता है उसके घर में कुछ अद्भुत शक्तियों ने डेरा जमा लिया है। समर प्रताप ने अपने सैनिकों को भेजा और यहाँ रहने वाले लोगों को अपने दरबार में बुलाया। सैनिकों के साथ चित्रसेन, रजत, बलवान, पवन और दरियाई पहुँचे। चित्रसेन ने उन्हें अपना परिचय दिया और बताया, मैं सुहास नगर का राजा चित्रसेन हूँ। यह मेरा बेटा अभय सिंह है। तो समर प्रताप ने सिंहासन से उतरकर चित्रसेन को नमस्कार किया और मंत्री को आज्ञा दी कि यह तो हमारे विशिष्ट अतिथि हैं, इनके लिए उचित आसन की व्यवस्था करो। समर प्रताप के बराबर ही दूसरा आसन लगाया गया, जिस पर राजा चित्रसेन बैठे और सभी राजकुमारों के लिए भी सिंहासन लगाए गए। रजत सेन ने अपना परिचय दिया, बलवान सिंह ने अपना और पवन सिंह ने अपना। समर प्रताप ने खुशी से कहा, यह मेरा सौभाग्य है कि आप सबको एक साथ देख रहा हूँ। चंद्रनगर, शक्ति नगर और भोजपुर को कौन नहीं जानता? यह तो प्रसिद्ध राज्य हैं और आपकी कीर्ति तो पहले से ही फैली हुई थी, आपसे तो डरना पड़ेगा। चित्रसेन को संबोधित करते हुए राजा समरसेन कहने कहने लगे, अगर आप नाराज हो गए तो मुर्गा भी बना सकते हैं और बकरा भी, मेढ़ा भी। यह बात सुनकर सब लोग हंसने लगे। फिर समर प्रताप ने कहा, आप सह परिवार हैं तो उस घर में क्यों ठहरे हैं? मंत्री को आज्ञा देकर राजा ने कहा, जाओ महारानी महारानियों को और राजकुमारियों को आदर सहित राजमहल में ले आओ और उनको महारानी के पास जाकर ठहराओ। जाकर महारानी को यह सूचना दे दो, उनके रहने की उचित व्यवस्था करें। तो सेनापति ने कहा, जो आज्ञा महाराज, कहकर मंत्री जी चले गए। उसके बाद महारानी वसुधा, राजकुमारी नंदिनी, मोहिनी और मुक्ता को भी राजमहल में लाकर कीर्ति नगर की रानी सुनैना के पास ठहराया गया। सुनैना रानी वसुधा से मिलकर बहुत प्रसन्न हुई। नंदिनी, मोहिनी और मुक्ता कीर्ति नगर की राजकुमारी सुकन्या के साथ हिल मिल गई। मुक्ता वहाँ सभी के लिए कौतुक का विषय बनी रही, क्योंकि उसका हंसना और रोना दोनों ही कौतुकपूर्ण था। वह तो जहाँ रहती वहाँ हीरे मोतियों का ढेर लगा देती। चित्रसेन ने समर प्रताप को बताया कि तांत्रिक जादूगर को मैंने नाराज कर दिया था, वही जाकर प्रचंड सिंह से मिल गया और उसने आक्रमण करने के लिए उसे उकसाया। इस तरीके से जादूगर ने मुझसे बदला ले लिया, लेकिन वैसे प्रचंड सिंह की मेरे सामने कोई ताकत नहीं है जो मुझे जीत सके। अब यही बात है, यदि फिर से वह जादूगर आ जाएगा तो शायद मैं कमजोर पड़ जाऊंगा। मेरा राज्य और सेना तो प्रचंड के ही पास है।
अरे, राजा कहने लगे, आप उनकी चिंता मत करो, जादूगर कितना भी ताकतवर हो, लेकिन उसने अपनी शक्तियों का गलत ढंग से उपयोग किया है, इसलिए उसकी शक्तियों में वह ताकत नहीं रहेगी। अब की बार आप सच्चाई पर हैं, इसलिए आप उससे जीत जाएँगे, इसकी चिंता मत करो। रजत सेन ने चित्रसेन को तसल्ली दी। समर प्रताप ने कहा, लेकिन हमारा राज्य तो आपके राज्य से थोड़ी दूरी पर स्थित है, इसलिए यहाँ से सेना ले जाने में कोई परेशानी नहीं है। इस बात पर चित्रसेन ने अपनी सहमति दे दी। सेना सजाई गई। उन्होंने सुहास नगर पर आक्रमण कर दिया। सुहास नगर की सेना लड़ाई के लिए तैयार नहीं थी। अचानक से इस आक्रमण से प्रचंड सिंह घबरा गया। आनन फानन में उसने अपनी सेना तैयार की और लड़ाई के मैदान में आ गया। लड़ाई शुरू हो गई। अब की बार चारों राजकुमार और समर प्रताप का बेटा जीत सिंह लड़ाई के लिए सबसे आगे मोर्चे पर थे और अपनी अपनी घुड़सवार टुकड़ियों का नेतृत्व कर रहे थे। भीषण युद्ध शुरू हो गया। प्रचंड सिंह ने अपनी जान की बाजी लगा दी, पर उसकी सेना बुरी तरह से परास्त होने लगी तो उसके पास एक ही उपाय रह गया। उसने तांत्रिक जादूगर को याद किया। जाते समय वह उसको बताकर गया था, कोई मुसीबत पड़े तो मुझे बुला लेना। तांत्रिक जादूगर वहां आकर हाजिर हो गया। सैन्य बल से हारकर प्रचंड सिंह निराश नजरों से उसे देख रहा था। तभी जादूगर आ गया और उसने अपनी मायावी सेना सजा दी। अब प्रचंड की आंखों में चमक आ गई। उसने अपनी सेना को जोश दिलाकर बची कुची सेना को एक बार फिर से इकट्ठा करके खड़ा कर दिया। जब चित्रसेन और रजत सेन ने देखा तो उसने सारे सैनिकों को बब्बर शेर बना दिया। दहाड़ते हुए प्रचंड सिंह की सेना पर दौड़ पड़े और भगदड़ मच गई। अब तक एक भी सैनिक नहीं रह गया था। केवल जादूगर और प्रचंड सिंह ही मैदान में जुटे थे। प्रचंड सिंह की हिम्मत जादूगर की वजह से अभी भी बनी हुई थी। जादूगर ने अपना पैंतरा बदला और वह अपने विविध प्रकार के चमत्कारी आयुध इस्तेमाल करने लगा, जिसका रजत सेन ने काट करना शुरू कर दिया। जब उसने अपनी जादुई अस्त्र छोड़ने शुरू किए तो जादूगर के पैर उखड़ गए, लेकिन यही काफी नहीं था। जादूगर बहुत ही दुष्ट प्रवृत्ति का था। वह अपनी जादुई शक्तियों का कहीं भी गलत इस्तेमाल करता, इसलिए रजत सेन ने जो घातक मारक अस्त्र छोड़ा वह जादूगर के सीधे हृदय में जाकर लगा और उसका प्राणान प्राणांत हो गया, यानी वह मृत्यु को प्राप्त हो गया। उसके मरते ही प्रचंड सिंह ने चित्रसेन के पैर पकड़ लिए और संधि के लिए गिड़गिड़ाने लगा। प्रचंड सिंह की सारी शक्ति खत्म हो गई थी। अब वह बिल्कुल शरणागत था। उसको मारने का कोई लाभ नहीं था। चित्रसेन ने उसे माफ कर दिया और कहा, जाओ, जाकर अपना राज्य देखो। प्रचंड सिंह अपने परिवार सहित अपने राज्य को चला गया। उसे तो यह भी उम्मीद नहीं थी राजा चित्रसेन उसको माफ करेगा, क्योंकि उसकी वजह से चित्रसेन ने बहुत दुख उठाए थे और वह घर से बेघर होकर दर दर की ठोकरें खा रहा था। उसने तो चित्रसेन के परिवार का वध करने की आज्ञा दे दी थी, लेकिन वह तांत्रिक जादूगर के कहने पर उसने किया था। उसके प्रभाव में वह आ गया था। वह तो आक्रमण भी नहीं करना चाहता था, लेकिन जादूगर ही उसको लेकर आया था।
अब चित्रसेन का जब मौका आया तो उसने प्रचंड के परिवार को और उसकी जान को बख्श दिया। इस बात से प्रचंड को पश्चाताप भी हुआ। अब वह हृदय से उसका सच्चा दोस्त बन गया। उसका रात सुहास नगर से सटा हुआ राज्य था, इसलिए पश्चाताप के रूप में अब वह राजा चित्रसेन की हर कदम पर मदद करने लगा। वह वहां से आकर सुहास नगर में चित्रसेन के स्वागत की तैयारी करवाने लगा। उसने चित्रसेन के नगर में आने से पहले ही सुहास नगर को भव्य रूप से सजवाया। उनके पूरे महल में अभूतपूर्व ढंग से सजावट की गई। चित्रसेन के परिवार को लाने के लिए स्वयं ही एक स्वागत दल की तैयारी करने लगा। समर प्रताप के महल के बगीचे में मोहिनी, नंदिनी, मुक्ता, सुकन्या और एक श्वेत स्टेफिक मंडप में बैठी हुई बगीचे की शोभा निहार रही थी। सभी राजकुमारियां इकट्ठी थी। वे आपस में हंसी मजाक कर रही थी। यौवनारंभ के स्वप्न उनकी निद्रा को सजाने लगे थे, उन्हें विचलित करने लगे थे। वे आपस में चुहलबाजी कर रही थी, किलोल कर रही थी। इतने में ही उनमें बहुत प्रेम हो गया था। वे पक्की सखियां बन गई थी और एक दूसरे को अपने दिल की बात बताती थी। जब भी उनके जाने की बात होती तो सुकन्या को बहुत तकलीफ होने लगती, इसलिए वे अपना कोई भी समय व्यर्थ नहीं कर रही थी। हर समय साथ साथ रहती, खूब ढेर सारी बातें करती। मौसम अच्छा था, वसंत ऋतु का आगमन हो गया था। पतझड़ के बाद धरती का रूप बदलने लगा था और इस सुंदर उपवन में अपनी शोभा बिखेरने लगा था। चारों तरफ बाहर ही बाहर छाई थी, तरह तरह के फूल खिल रहे थे और इनके बीच सारी सखियां बैठी आनंदित हो रही थी और तितलियां फूलों पर बैठकर जो मकरंद इकट्ठा कर रही थी, भंवरे गुणगान कर रहे थे। सुकन्या तभी सुकन्या को एक कौतुक सूझा। उसने कहा, सखियों, आज हम सभी एक दूसरे को बताएंगे कि हम किस किस को प्रेम करती हैं। किसके लिए हम नाम नहीं लेंगे, लेकिन इशारों से बताएंगे। यह एक खेल है। सुकन्या की बात सुनकर मोहिनी और नंदिनी भी उस खेल में शामिल हो गई। मोहिनी, नंदिनी और मुक्ता ने सुकन्या से कहा, तो फिर शुरुआत भी तुम ही कर दो, तुम ही बताओ, मेरा मतलब है पूछो और हम नाम ढूंढ देंगे। बोझ असीमित सह सकता है, फिर भी कोई बात नहीं कहता, वही मेरे मन को भाया, मेरे जिया को बहुत लुभाया। गाकर सुकन्या ने उन लोगों की तरफ देखने लगी। उन्होंने थोड़ी देर सोचा, फिर मुक्ता ने चुटकी बजाई और बोली, अरे भाई, यह तो हमारे दरियाई जी की खासियत है, सही कहा या नहीं? सुकन्या के चेहरे पर लज्जा की लाली फैल गई। सुकन्या के बारे में सबको पता चल गया, उसने अपने बारे में बता दिया। अब मोहिनी और नंदिनी की बारी थी। मोहिनी ने एक लंबी घास का तिनका तोड़ा और अपने को व्यस्त दिखाने के लिए वह घास का तिनका चबाने लगी और धरती की तरफ देखते हुए धीरे से बोली, खुशबू अपने संग में लाए, उसके बिना जिया नहीं जाए, उसके दम पर दुनिया चलती, उसको छूकर कलियां खिलती। तीनों कुछ देर सोचती नहीं।
फिर सुकन्या खुशी से उछल पड़ी और बोली, ये तो हवा मतलब पवन है। सबने मिलकर मोहिनी को बहुत परेशान किया। मोहिनी ने भी तीनों को खूब छकाया। अब तू बता नंदनी, सुकन्या और मुक्ता ने जिद करके उससे पूछा तो उसने बलवान का नाम बता दिया। महल में सुनैना और वसुधा बैठी हुई आपस में बातें कर रही थी। वसुधा बोली, बहन, जाने का मन नहीं हो रहा, अब यहाँ के सभी काम निपट गए हैं, अब तो हमको यहाँ से जाना पड़ेगा। यह सुनकर सुनैना उदास हो गई। फिर धीरे से बोली, बहन, इतने दिनों से तुमसे इतना प्रेम हो गया है, तुम्हारे जाने की बात सुनते ही मेरा दिल उदास हो जाता है, लेकिन क्या बताएं, जबरदस्ती रोक भी नहीं सकते। वसुधा बोली, वही तो मुझे लगता है, ऐसा लगता है जैसे पिछले जन्म से ही हम एक दूसरे को जानते हैं। सुनैना हिचकिचाहट भरे स्वर में बोली, एक बात कहूँ बहन, मान लोगी? वसुधा बोली, क्या है इसमें? आश्चर्य से पूछा। बोली, मेरी बेटी सुकन्या तुम्हें कैसी लगती है? तो वसुधा ने कहा, तो वो बोली, कैसी लगती है? वह तो बहुत अच्छी है, सुंदर है, इतनी कि चांद भी शर्मा दे, और गुनी तो तुमने उसे इतना बनाया है, यह कोई कहने की बात है? यह सुनकर सुनैना बहुत खुश हो गई। फिर कहने लगी, बहन क्यों ना हम संबंधी बन जाएं? सुनैना तो खुशी से बोल रही थी, क्या मतलब? जो वसुधा कहने लगी, तो वो कहने लगी, मतलब कि आप हमें आपका बेटा अभय बहुत पसंद है, हम उसे अपनी बेटी सुकन्या का विवाह कराना चाहते हैं। वसुधा भी इस बात को सुनकर बहुत खुश हो गई। उसी समय महल में तीनों सखियां सहित मुक्ता ने प्रवेश किया। उन लोगों ने वसुधा के अंतिम शब्द सुन लिए थे। मुक्ता ने सुकन्या को कोहनी मारी और मुस्कुराकर बोली, देखो तुम तो बहुत भाग्यशाली निकली, हम तो वहाँ बातें ही कर रहे थे और यहाँ तुम्हारे विवाह का प्रस्ताव भी रखा दिया गया है। और लेकिन अपनी नंदों के बारे में सोचो, तुम भाभी बनने वाली हो तो उनके हाथ पीले करवाने का तुम्हारा दायित्व बनता है। अब तुम भी चलकर मोहिनी और नंदनी की बात बता दो। अभी अभी वह अपने विवाह की बात सुनकर सुकन्या लजा रही थी। वह बोली, मैं नहीं, अब तुम ही कहो। मुक्ता बोली, ठीक है। मुक्ता को छोड़कर बाकी तीनों महल में अपने कक्ष की ओर चली गईं और मुक्ता उन्हें प्यार से देखती रही। और वसुधा ने कहा, प्यार से आओ मुक्ता बेटी, आओ मेरे पास बैठ जाओ, मैं कुछ कहना चाहती हूँ। मुक्ता ने धीरे से कहा। तो वसुधा और सुनैना दोनों ने मुक्ता की ओर देखते हुए कहा, हाँ हाँ बेटा कहो। तो मुक्ता कहने लगी, माँ, मोहिनी पवन के साथ विवाह करना चाहती है और नंदनी बलवान के साथ, वे दोनों उन्हें ही वरण करना चाहती हैं। सखी होने के कारण आपको मुझे जो बताना पड़ा है। तो वो कहने लगी, ये तो बड़ी खुशी की बात है, मैं इनके बारे में विचार कर भी रही थी, क्योंकि ये चारों ही पक्के दोस्त हैं और आपस में संबंध हो जाएगा तो ये प्रेम और गहरा हो जाएगा और हम उनके राज्य में विवाह का संदेश भेजेंगे। वसुधा ने बहुत खुश होकर कहा।
तो सुनैना ने भी समर्थन किया, हाँ बहन जी, यह बिल्कुल ठीक रहेगा। यह समाचार राजा समर प्रताप और चित्रसेन के सामने तक भी पहुंचा तो वे दोनों भी बहुत ही खुश हो गए। भव्य आयोजन करके कीर्ति नगर नगर को सजाया गया। दरियाई यानी अभय के साथ सुकन्या का धूमधाम से विवाह हुआ। उसके बाद जो सभी लोगों ने कीर्ति नगर में प्रस्थान किया, वे सब लोग सुहास नगर में आ पहुंचे। बलवान सेन, पवन सेन, रजत को दरियाई ने जाने नहीं दिया। अब सब कुछ ठीक हो गया था। सबके दिन बहुत ही आनंद से गुजर रहे थे। बलवान और पवन को मालूम हो गया कि उनका विवाह नंदनी और मोहिनी से होगा। कभी आते जाते जब पवन और मोहिनी की नजरें टकरा जाती तो दोनों ही संकोच से मुस्कुरा कर निकल जाते। यही हाल बलवान और नंदनी का था। अब चित्रसेन और वसुधा ने परामर्श करके बलवान के राज्य भोजपुर में नंदनी के विवाह का प्रस्ताव भेजा और शांति नगर में मोहिनी का। उधर बलवान के पिता सोमराज ने मंत्री के कहने पर उनको निकाल जरूर दिया था, लेकिन उनके बिना वे बहुत व्याकुल हो गए थे। धीरे धीरे उन्होंने मंत्री का व्यवहार बदला बदला सा लगा और उन्हें उस पर शक हो गया कि मंत्री उनके खिलाफ षड्यंत्र कर रहा है। जब राजा सोमराज को इस बात की भनक लगी तो उन्होंने अपने गुप्तचरों के द्वारा मंत्री की निगरानी करवाई तो पता चला वह पड़ोसी देश के राजा के साथ मिल गया है। बलवान के रहते उसकी योजना सफल नहीं हो पाती थी, इसलिए उसने बलवान को षड्यंत्र करके निकलवा दिया था। इस बात का पता चलने पर सोमराज को बहुत दुख हुआ। वे दिन रात बलवान को याद करने लगे। उन्होंने मंत्री को कड़ी सजा दी और नया मंत्री बना लिया। अब वे बलवान की प्रतीक्षा कर रहे थे। बलवान के बारे में उनको भी बहुत कुछ सुनने को मिला था। वे अपने बेटे की सफलता पर बहुत ही आनंदित और प्रसन्न थे और उनके आने का इंतजार कर रहे थे। तभी उन्हें उनके विवाह का संदेश मिला और मालूम हुआ बलवान सुहास नगर के राजा चित्रसेन के यहाँ है और उनकी बेटी से विवाह होना है। तो उन्होंने चैन की सांस ली और अपने पुत्र पर गर्व की अनुभूति हुई। पवन और रजत सेन के यहाँ भी सभी लोग उनके बिना परेशान थे। रजत सेन को तो उनके पिता सुधारना चाहते थे, लेकिन उनके विचार अलग थे, रजत के अलग थे। अब इतने दिन में रजत ने सिद्ध कर दिया कि वह सही था। उसके बारे में अफवाहें फैलते फैलते उसके पिता तक पहुंची तो वह भी अपने बेटे के कार्यों पर बहुत प्रसन्न थे। इसी प्रकार पवन के यहाँ का भी माहौल था। कुछ दिनों तक सुहास नगर में रहने के बाद तीनों के जाने की ने की इजाजत मांगी। रजत, बलवान और पवन वहां से रवाना हुए तो सबके रास्ते अलग अलग हो चुके थे। बलवान और पवन के यहाँ जब नंदनी और मोहिनी के विवाह का संदेश पहुंचा तो बड़ी हंसी खुशी से उन लोगों की बारातें सजाई गई और नंदनी मोहिनी का विवाह हो गया। इस समारोह में सभी दोस्त शामिल हुए। अलग अलग होते समय मोहिनी नंदनी दोनों ने मुक्ता को अपने यहाँ आने का निमंत्रण दिया। वहीं बलवान और पवन ने भी आग्रह किया था कि हाँ, जब भी कभी कोई बड़ी विपत्ति आती हो तो रजत सेन उस जादुई चारपाई को जरूर याद करता था।
सुंदर से रजत ने इतना ज़रूर पूछा था कि तुम्हें चंदन वन के उस जादुई पेड़ के बारे में कैसे पता चला था? तो उसने बताया कि वह अपने पिता के साथ वन में जाया करता था। एक बार जैसे ही पिता ने हरे पेड़ को काटना चाहा तो वहाँ एक सुंदर स्त्री प्रकट हुई और उसने हरे पेड़ को काटने को मना किया था और कहा था, जो पेड़ सूख चुके हैं उनको ही काटो। जब मुझे पता चला कि पेड़ों में भी जीवन होता है तो केवल उन्हें ही उपयोग में लाना चाहिए जो बेकार हो चुके हैं। रजत ने अपने पिता चंद्रसेन से कहकर सुंदर को मंत्री बनवा दिया। राजा चंद्रसेन ने यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। आखिरकार आगे चलकर रजत को ही राजा बनना था और सुंदर से बढ़कर रजत का हितैषी और सच्चा दोस्त कौन हो सकता था। अब वे भी मान गए थे कि व्यक्ति के गुण उनकी जाति कुल पर नहीं, बल्कि ईश्वर द्वारा दिए जाते हैं। यद्यपि वे चारों दोस्त अलग अलग हो गए थे, फिर भी उनकी मित्रता बरकरार थी। जब भी कोई मुसीबत पड़ती तो एक साथ इकट्ठा होकर वे एक दूसरे की मदद करते थे। इस प्रकार से उनकी संगठित सेनाओं को कोई नहीं हरा सकता था। दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। राधे राधे।